Capital Smart City Overseas Prime 1 Launching से लेके अब तक किस सेक्टर में development की क्या सूर्थ याल है इस वीडियो में आपको पूरा काटलॉग मिल जाएगा From Sector A तिल Sector M कि किस सेक्टर में development क्या status है From January 2024 तिल March 2024 यानि launching से लेके इन दो महीनों तक यह पूरी सीरीज में ने बनाई है इसमें आपने अगर Overseas Prime 1 ने अलड़ी investment कर रखी है तो आपके लिए development की update status है कि मार्च 2024 तक वहां कितनी development हुई है अगर आप वहां investment करना चाहते हैं या इरादा रखते हैं तो आपके लिए काफी ज़दा update status होगा कि right now आज की rate में वहां पे development का status क्या है हर एक sector की हर एक street में तो detail से वीडियो देखने के लिए आप timeline पे click कर सकते हैं अगर आपने किसी specific sector को देखना है या overall वीडियो के लिए यह तमाम sectors इसमें explained है अगर हम बात करें जी overseas prime one sector A और sector B की तो overseas prime sector A जो है basically वहां पे तो SSH members को plots के allocation नहीं की गई वहां पे से दो structure ही है वो मैं बाद में बात करता हूँ पहले हम sector B की बात कर लेते हैं sector B में जो है वो तीन तरह के plots हैं यहां पे society के सच जो उफर की बलकि पांच तरह के plot हैं जो उफर किये थे residential categories की बात करें तो एक कनाल के plot है यहां पे 50 by 90 square yards में बात करें तो total plot जो बनते हैं यहां पे 500 square yard के plot बनते हैं second बनते हैं यहां बारा मरला के plot बारा मरला का plot 40 by 68 square yards में बात करें तो 300 square yard का plot है third is 7 मरला का plot 30 by 53 स्कूरियार्ट में बात करें तो टोटल प्लॉट जो बनते हैं आपके 175 स्कूरियार्ट के राइड ना जो कमर्शल के आप लेन बन देख रहे हैं यहां पर 4 का टेकर के प्लॉट आते हैं जो के बनते हैं आपके जिसमें आपको स्ट्रीट का जो प्रॉपर कार्पटिंग काम है, जो फ्रेश कार्पटिंग हुई है, जो एसफाल्ट आपको कुछ नदर भी आ रहा हो का बैक सैट पे, ब्लैक टॉप, एसफाल्ट यह सारा अरिया जो कंपनी की तरफ से अभी इसको फिजिकल फॉर्म में यह कहले हैं कि मिड आफ टॉन्टी टॉन्टी फॉर्म वो काम भी आपको मकमल हुआवा नजर आएगा, राइट नो जो स्क्रीन पर फॉटिज देख रहे हैं, यह आपकी बनती है स्ट्रीट बन की, जिस पर प्लॉट नमर 1 से प्लॉट नमर 13 बनते हैं कनाल की, और यह सारा की जो नोटेबल बात हो यह है, कि सुसाइटी की तरफ से यहां पर प्लॉट्स ओफर किये गे थे, वो 40% पर बिद पॉजशन ओफर किये थे, यानि कि जिन भी मेंबर्स ने प्लॉट यहां पर बुक करवाए थे, तो साइटी ने अरली डेस में उनको यह फेवर दे दिया कि आप सर्फ 40% डाउन पर दे के यहां पर पॉजशन ले सकते हैं, इन जनरल सेक्टर A, B, C, D, E, F, G, H, यहां तक जो काम में बिलकुल मुकमल है, आगे आजा था है, I, J, K, L, M, वो जो ब्लॉट बनते हैं, J, K, L, M वले ब्लॉट उनमें भी तक जो हैं पॉजशन अवेल प्लॉट लेकिन इन केस जने आपके प्लॉट बहां पे हैं, तो मोस्ट प्रभबिए अगले 6 मां से एक साल के अंदर वह अला अरिया भी क्लेर होजएगा, जिसकी सबसे बड़ी गजेंपल, सेक्टर M का मर्कज कमर्शल है, जिसकी लेन सारी क्लेर हो चुई है, और वहां प हम बात करें, तो साथ मर्ला के प्लॉट्स बनते हैं, जो के लेन 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 पर बनते हैं, और अगर हम स्ट्रीट की बात करें, तो इसमें स्ट्रीट 8 के प्लॉट्स आते हैं, ऐसा चिसमें, क्यूंकि इसमें ज्यादा जो प्लॉटिंग है, साथ मर्ला प्लॉट को ले से लेकि अगर बात करें तो लेन नंबर नाईन तक चितने बनते हैं उन पर सेवरेज का हो चुक हैं रोड का जो कहते तब तक काम यहां पे मुकमल हो जुका होगा तो एक्सपेक्ट करते हैं कि आने मेरे दिनों में इस काम पे भी तेज़ से मकमल किया जाएगा अब इस एक्टर एक भात करें तो यहां पे 9.3 मरला के प्लॉट्स हैं जो मेरे हाल में टाउन हाउसेज यहां विलास की फौर्म में सेल की जाएंगे लेटर स्टेज पे कंस्ट्रक्शन करने के बाद और इसके बैक साइट पर लेन 3 के प्लॉट्स बनते हैं जो आपको एंड वरे लेन नज़र आ रही है ये लेन 3 पे कमर्शल प्लॉट्स हैं जो के फ्रेंट वैग ओपन होंगे इन प्लॉट्स को अभी तक सुसाइटी की तरफ से ओफर नहीं किया किया इनके सामने जो रोड है वो 68 फिट की रोड है अगर हम बात करेंगे 9.3 मर्ला के प्लॉट के बिलकुछ सामने जो लेन 2 पे वाकिए हैं उनके उपसेट साइट पे तो आपको कॉलेज का केमपस नज़र आता है अब यह बड़ी इंपॉर्टन बात है कि यह जो 9.3 मर्ला सेक्टर एके प्लॉट बनते हैं के सामने जो कॉलेज वाल अरिया बनते हैं इसके क्यों इतनी इंपॉर्टनस है बना रही हैं अब कवाज सेक्ट आपाट्मेट में शोकुल को से निए कर दिख दर आता है को सब्सक्राद के साइट इंपॉर्टन बनते हैं यह जो amenities हैं यह remaining 90% members के लिए हैं अब एक member है जिसका side पर भी most probably जो end तक देखेंगे 24 के तो आपको तक्रिब पांस साथ सो घर तो minimum नजर आएंगे ना क्योंकि 13-14 घर अभी मुकमल होगी है और अभी 2-3 families हो रहे हैं जो इस month के end तक यानि February के end तक जो भी start हो रहा है उस पर move क करने वाले हैं उनके घरों के construction मुकमल होगी है यह जो मेंबर से मूफ करेंगे तो इनके बच्चों स्कूल जाने के लिए उनकी बैसिक निसेस्टी है वह उनको होना हुआ पर जरूरी है अदरवाइस साइट में मूफ करने का कोई sense नहीं बनती कि आपके बच्चों स्कूल और आप स्कूल के साइट से आके इसलामबाद में बच्चों को चोणने आ रहे हैं तो आपका डेली बेस पे इतना ज़्यादा कम्यूट होगा कि आपके लिए वह फीजिबल नहीं है अगर यहां पे जिनके मेंबर के बच्चे कॉलेज आते होंगे उनके लिए फीजिबिल हो जाता है यानि कैपिटल समार्टिका परपस हतम हो जाएगा जो 50,000 कनाल रिलिवर किया हो जमीन पे वो यूजलस हो जाएगा इसलिए बिल्डिंग जो है इसलिए स्कूल कॉलेज हॉस्पिरिटल पार्क्स यह इमेनिटी जो है यह निसेस्टी है 90% मेंबर्स के लिए जिन अला कि इसके लावा को फीजिबल सलूशन नहीं मनता अब ओवराल देखा जाए तो कैपिटल समार्टिके अंदर जितना भी एजुकेशन का इंफरस्ट्रक्चर है वो सेल सस्टेंड है जैसे आम तोर पर हाउजिंग पोजेक्स शिरू होते हैं तो हाउजिंग पोजेक्स क करते हैं और बाद में सुसाइटी के जाथ कोई अजस्मेंट की बेस पे उनको प्लॉट के पेमेंट पे करते हैं लेकिन केपिटल समार्टिटी में ऐसी क्या नोबत आई कि कैपिटल समार्टिकेशन का इंफरस्ट्रक्चर जो है उसे अपने पास रख है अगर आप देखते और एक ग्राउंड प्लस टू की जो बिल्डिंग है उसका अभी तक स्ट्रक्चर बन चुका है और आने वाले दुनों में जायर सी बात है इस पे ज्यादा तेज़ी से काम होगा तो ये कंप्लीशन हो जाएगी मेरे हाल में ग्राउंड प्लस फाइफ या ग्राउंड प्लस अगर आप Overseas Prime 1 के गेट नमबर 3 से एंटर होते हैं और गेट नमबर 3 से रिंग रोड रावलपंडी इंटरचेंज का जो मेरा शरीफ इंटरचेंज या चक्री इंटरचेंज है वहां से देखते हैं तो टू किलोमेटर के डिस्टंस पे आए अगर आप वहां से एंटर होत इस चीज़ को अडॉप्ट किया है अब कैपिडल स्मार्टी औ लहौर स्मार्टी या नमबर दिनों में पाकिस्तान के डिफरेंट शेरों में जो स्मार्टी इंटरचेंज बनेंगे तो एजुकेशन का जो इंटर्स टर्स पे दुबारा से डिजाइन करके यहां पे टीचर इसकी ट्रेनिंग भी खुद की जाती है टीचर से स्टाफ भी अपना होगा और तमाम जो कॉलिज की मेनिटमेंट होगी वो स्मार्टी के पास खुद होगी इसकी रीजन यह है कि मेंबर्स को ए प्लस प्लस कॉलिटी की एजुकेशन जो है उनकी बच्चों के लिए वो प्र लीनियर पार के दरमयान और डी कंस्ट्रक्ट हो रही है तो क्या असी ज़रूत पेश है जो इतना तेजी से हंगामी बन्यादों की बेस पर कंस्ट्रक्ट किया रहा है रीजन इस कि जब कैपिटल स्मार्टी की साइट पे कोई भी मेंबर मूव करेगा अभी राइट नहों तो वहां पे बहुत कम ब्लोग रहते हैं लेंग कोई मेंबर मूव करेगा तो सबसे पहली जो नीड होगी वोगी हेल्थ और एडुकेशन तो सुसाइटी ने दोनों चीजों को प्रियोड़ी पर रखए है नमबर वन आपको फिफ्टी बैट के हॉस्पिल मिलता है नमबर स्मार्स्टेम स्कूल एंड स्मार्स्टेम कॉलेज जो है उसका इंफरस्ट्रक्चर मुकमल किया जा रहा है ताके सेल्फ सस्टेनिबल का सबसे पहला मॉडल ही होता है कि एकदा सोसाइटी के गेट से आप एंटर हो तो आपको किसी भी काम के लिए दूसरी जगा पे ना जा और स्ट्रेट की पास्ता से इसांट किसी भी बीच्वांव करी ताक कि मेंबर्स को हर लिहास से साइट पे वो फीजिबलेटी मुले जो आप इसलामबाद पाकिसान किसी भी शेहर में एडवांस सरीन सेटी में क्योंकि इसको बन किया गया है अच्विण एट्टिभा एकर सिलिकोन विलेज है आगे जाके यह तक्रीबन जो भी नमबर जा रहे हैं तीन हजार एकर्स के पास-पास टोडल डिस्टेक होगा तो कितना बड़ा डिस्टेक होगा पसे अंदादा लगासते हैं यह है सेल्फ ससेंडेबल होने का सबसे बहुतरीन मॉडल जिन मेंबर्स ने यहां पर अलड़ी प्रिक्यूर्मेंट कर रखी है और सीज प्राइम वन सेक्टर सी में उनका पर इन्वेस्टमेंट में फॉल आप मिल सके कि यहां पर इन्वेस्टमेंट की सूर्थ यहां बड़ा ब्लॉक नहीं है यह बहुत एक चोटा सा ब्लॉक है स्ट से बारां प्लॉक के अवरी स्ट्रीट है तो टोटल नंबर ऑफ स्ट्रीट जहां बनता है यहां पर एक बड़ा प्लॉट है फॉर स्कूल और मॉस्क और उसके साथ यहां पर कमर्शल पार्करीट के भी प्लॉट भी रिजर्वड हैं अब देखा जाए तो सुसाइटी की त कर सकते हैं अभी यहां पर एक जी जो मिस्सिंग है मैं वो भी एक्स्प्रेंट करता हूं लेकिन इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़ें जस्टा रिमाइंडर कि जिन लोगों ने चैनल सब्स्राइब नहीं किया वो चैनल सब्स्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों सब्स्राइब करें तो बारा मरला के बनते हैं वीडियो के स्टाड़ ने पता दिया है कि यहां पर टोटल बहुत ज्यादा नंबर्स नहीं हैं प्लॉट के चे स्ट्रीट हैं चे लेंज हैं तो उस लिहां से यहां पर बड़े लिमिटेड से प्लॉट हैं अब से लाइन डलती है हर स्ट्रीट के आरे वह से लइन लइन डल चुकी है वह आपको राइट साइड पर लेट साइड पर छोटर रहें जाड़े अरे नहीं हो कि हों चुकी है तो जो foot pass होते हैं, straight lights का लगना, जैसे sector D है, इसके बिल्कुल opposite side पे, वहाँ सब कुछ मुकमल है इवन दो आप रात का time भी visit करें तो that sector is totally lit, मतलब पूरे इसमें light वारा जल रही होती है तो ये overall sector C, चक्री रोड वाले side पे आता है, और चक्री रोड से जो gate बनता है, जो स्मार्टी का access road 3 है उससे बिल्कुल आप easily commute करके sector C में आ सकते हैं mostly members ने जो नहीं हम plot पे क्यूर किये थे, तो मेरा हल में first phase में यहाँ पे बारा मरला के plots 40% पे possession के साथ दिये किये थे और बारा मरला के जो plot थे, यहाँ पे मेरा 54 यह 55 का rate था यहाँ तब plot की cost of land और 17 लाग पे development चार्जे से बारा मरला plot के और अब यह सारा कुछ clear होके possession में आ चुके हैं इसके साथ अगर हम बात करें surrounding area की तो north side पे इसके sector B बनता है east side पे इसके चक्री रोड और इसके साथ पीछे camp office और इसकी back side पे आपको जरार कैम के जो पहाड़ है वो नज़र आते हैं अगर हम बात करें west side पे तो west side के इसके दोबारा Hamilton Hills block और Hamilton Hills के साथ साथ यहां पे golf course का view भी इस block से मिलता है और साथ से कुछ partial part sector F के साथ भी connected है third side पे बात करें का south side पे तो नीचे वारी side पे sector D और सेक्टर E बनते हैं ब्लॉक के साथ की बात करें greenery की तो मेरे हैं ब्लॉक ओवराल लेखा जाए 360 degree में ही greenery है इसके as such बीच में roads network और greenery है ब्लॉक के अंदर को पार्क एक चोटा सा पार्क मुझूद है बाकी अंदर को specific park मुझूद नहीं है लेकिन greenery के point view से 360 degree में ब्लॉक है मैं मैप explain करता हूँ कि 360 degree में जो greenery है वो उसके लिहाज से इस block को बहुत अच्छा accommodate किया गया है बाकि यह साइट पर development हो रही है physical आपने देख लिए है first week of February मजीद में development होगी तो मैं वो भी इंशाल अपडेट कर दूँगा overseas prime में sector D को लाँच किया गया था back in 2020 और इस block को with possession लाँच किया गया था यानि कि यहां पर society की तरसे offer थी कि आप 40% down payment दें और plot को उपर possession apply कर लें अभी भी इस block के अंदर society की तरसे जो recently plots लाँच किये हैं जो reserve plot था society के पास उन में भी आप plot यहां पर procure करके खरीद के यहां पर उस पर construction का अखास कर सकते हैं जिन members के previous plot है यहां पर तो उनके लिए development की update है कि इस वक February 24 के दूसरे महीने में यहां पर क्या है development की सुरते हाल है और जो membrane के पास plot नहीं है और वो खरीदना चाहते हैं तो उनके लिए डेफिनली बहुत अच्छी वीडियो होगी ताकि उनको पुरे ब्लॉग की हर तरह से information मिल सके इससे पहले इसी सीरीज में मैंने ओवर्सीज ए सेक्टर ए से लेके सेक्टर सी तक तक तमाम वीडियो उनके लिंक्स आपको description मिल जाएंगे और ओवर्सीज प्राइम के भी सेक्टर A, B, C के जो लिंक्स हैं वहाँ को description मिल जाएंगे कि वहाँ पे development की सूर्थियाल इस वक्त क्या है ओवर्सीज प्राइम सेक्टर D के अगर बात करें तो सेक्टर D के अंदर जो plot sizes हैं वह साथ मरला के plots हैं और साथ मरला का size यहां पे 175 गज़ बनता है यहां पे 30-53 का plot size है साथ मरला का और तमाम के तमाम plot जो हैं वह मुकमल ready और मुकमल possessionable है इस वक अब street 5 की footage देख रहे हैं street 5 के ओपर जो plot already located है वो plot number 1 से लेकर plot number 20 25 तक बनते हैं यह सारे के सारे plot plot street 4 पर देख लें तो सेम वही plot number 1 से plot number 25 फिर आगे street 3 आती है plot number 1 से plot number 25 सारे के सारे plot developed और possessionable है जो last street आती है street number 2 इस पर plot कम है plot number 1 से लेकर plot number 14 तक आती है और इसके बाद street 1 और 2 के इलावा अगर left side पर देखें तो इस street की partitional part है यानि half part ऐसा है जो left side पर है बीच में दोनों को divide करने के लिए lane 1 मजूद है और right side पर अगर चक्री रोड ले साइड पर देखें तो यहाँ पर society की तरफ से यहाँ पर चक्री रोड को इस area से अब भी तो वाइड नहीं किया गया लेकिन यहाँ पर चक्री रोड पर दोनों तराफ में जमीन के पास है right now right side पर चक्री रोड के camp office बना हुआ है और camp office जो है वहाँ पर इस सुक society की labor और जो बाकी engineers है वहाँ जो machinery है वो पार्क होती है वहाँ पर लेकिन लेटर स्टेज पर चक्री रोड को expand कर दिया जाएगा इसकी विट तर्वीबन 220 फूट तक कर दी जाएगी और यहां पर में रोड के ओपर अपने स्मार्टरी की दर्फ से commercial plots लांच के जाएंगे जो बड़े साइज कमर्शल होंगे दो कनाल यह चार कनाली cuttings में यह सोपल के सारे स्ट्रीट पर देखा जाएगा लाव तकh 사라 303 प्लाट पर लारा च्टिक्रेच आफ़ रागली पे और सेंटर में बीछ में डिविजन के लिए या right side पे आपका camp office है जो मैंने भी explain किया है कि चक्री रोड और चक्री रोड की right side पे camp office है west side की बात करें तो west side पे यहां पे linear park से divided है और वहां पे दोबारा sector E की category के plots आते हैं वहां भी साथ मरला के plots हैं तो sector D और sector E में similar category के plot हैं दोनों में such को difference नहीं है अगर ब्लॉग के surrounding की बात करें तो out of four sides तीन side पे society ने greenery दी हुई है यानि कि linear parks हैं और एक side पे society की तरफ से commercial building है मैंने एक video बनाई थी overseas E, sector B की कि out of four sides three side पे महां पे आपकी greenery या parks मुझूद है sector D भी उसी तरह से है sector E तो इससे भी बेतर है sector E में चारो side पार्क है यानि कि आप किसी भी गली से enter हो किसी भी गली से निकले तो आपको सामने जाके main road और park मिलेगा वो इस तरह से इसको design किया गया है sector D जो अब चार में से 3 side पार्क है और एक side पे आपकी commercial property है जो facing चक्री road side होगी उसका back side वर residential plots के ओपर कोई ऐसाच impact नहीं आएगा क्योंकि वो facing जो है वो right side पे जिरार कैम side है और उस side पे चक्री road पे जो main road होगा उसके ओपर commercial plots को बनाया जाएगा right now जो footage आप देख रहे हैं तो total जो एक sector C के sector D के दिर्मियान जो distance बनता है वो 320 foot के distance बनता है in general लेकिन अगर देखा जाए अभी development wise तो sector D के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है जो ना मकमल हो sector D के अंदर आपको first of all ground की leveling और जो cutting feeling वोला काम होता है तो पहला काम होता है अर्थफर्ख वो अलड़ी मकमल है second जो काम होता है underground saverage और electricity का डलना वो भी अलड़ी मकमल है number three जो काम होता है स्ट्रीट की asphalt होना और कार्प्टिंग होना और साथ ही street के ओपर street light लगना ये भी मकमल है number four जो होता होता होटी culture का काम कि यहां पर जो plantation करना ताके plantation के बाद foot pass के बाद जो plantation लगती है वो थी बिसिकली के जब अभी यहां पर द्रफ जो लगाएगी है यह अभी तो आपको छोटे छोटे द्रफ नज़रा रहे है लेकिन later stage पर जाके after seven years, eight years ये तनावर द्रफ बन जाएंगे तो इस ब्लॉक के अंदर आपको काफी ज्यादा एक ग्रीनरी का फ्लो नज़र आएगा क्योंकि चार में से तीन साइट पर उलेड़ी ग्रीनरी है और चौती साइट पर यह हो जएगा और व्यू वाइस देखा जाए तो सेक्टर D की लोकेशन चूंकि ए अलिवेट्र है अच्छी लोकेशन आए अलिवेशन के साथ है उँची लोकेशन है तो आपको बैक साइट से जिरार कया व्यू जो एडैला रोड के सामने आपकी रिंडोर का अंटर साइट का व्यू और उसके साथ-साथ आपका सामने लिले साइट से खरी मुर्थ रेंज का वियू और एक साइट से चाहान डैम का वियू बनता है और सबसे इंपॉर्डन बात इस सेक्टर की ये है कि ये रावलपेंडी रिंग रोड से इसका गेट से जाएं तरावल रिपिंडी रिंग रोड से हारली 2 किलोमेटर के फासले पे आए जो के बहुत ही कम डिस्टंस बनता है एक पब्लिक रोड से और वो भी रिंग रोड की जो 1986 में परसीव हुई कंसीव हुई और आज 2024 में बनने जा रही है बन रही है तो उसका बैनिफिट इस ब्लॉक को बहुत ज़्यादा पास हो गया इस सप्रियम पे जो सेक्टर ए के अंदर जहां बिजार मनला कमर्शIEL का मरकस बनने है बेख साइड पर व और आप को वाटर है टेंक जो नजरा आ रहा है यह सेक्टर ए के अंदर है जो लिनियर पार्क के अंदर बना हुई है लीने पार्क समराद है कि जो सेक्टर D और सेक्टर E को डिपाइट करता है अज़ यहां पे जो अभी इस फोटेज में आपको फोटेज में को फोटेज में आपको प्रॉल्म नजर आएगी वह यह है कि वैदर काफी फोगी था जब यह वीडियो रिकॉर्ड की गई है तो उस वज़ इतनी क्लियर इमेजिस नहीं है लेकिं फिर यह आपको अंडरस्टेंडिंग हो रही होगी कि इस सारा अरियास में कहीं भी आपको फिलिंग अंसर नहीं मिलता है जमीन में यहां पे स्लोप जरूर बनती है यानि कि ओपर अली साइड पे जहां पे लेन वन लेन टू अली साइड बनती है और सिर्फ एक जगा पे हैं वो इसके नेबरिंग सेक्टर में है E और F साथ साथ ब्लॉक हैं दोसरी जो बात मुझे अच्छी लगती है वो यह है कि 360 डिग्री में इसके ग्रीनरी है साथ मरला के मेंबर्स जो होंगे जिन्होंने इस वक्टल स्मार्ट ही में इसके पास साथ मरला के लिहासे दो ही आप्शन आते हैं क्योंकि एस्ट के अंदर साथ मरला का ऐसा कोई ब्लॉक नहीं है यह डिवेलप हो यह पॉसेशनेबल हो गया हो सेक्टर F था E ब्लॉक का लेकिन अभी तक वहां पे जो काम है वो सब के सामने हैं सिर्फ 12 मरला के रियर डिवेलप हुआ है बाकी अब तक लिटिकेशन अपने जगा स्टेंड करती है सेक्टर E में और D में जहां पे साथ मरला के प्लॉट्स है यह आपको लेन 5, लेन 6, लेन 4 की फोटेज निजड़ आ रहे होगी कि प्रॉपर लेन का स्ट्रक्चर जो वो ड्रॉपर कर किया जा चुक है अब इसके बाद इनकी ब्लैक टॉप होना है और इसके बाद आसफाल्ट रो काप्टिंग तो मेरे खाल है कि यह काम भी अगले 3 महीने के अंदर हो जाएगा जैसे कि सेक्टर F के अंदर भी हो रहा है F का खतम करके शायद मशीनरी यहीं मूव करे क्योंकि यहां भी प्रॉपर लेवड प्लैन ड्रॉप हो चुक है सेंटर के दर्मयान से ब्लॉक जो लीनेर पार्क गुजरता है यह उसकी रोट सिधा किया गया है अरिया जो ग्रीन डीकल रिजर्वड है और इसके साथ पीछे जो पार्क पर जब यह ब्लॉक रेडी होगा अभी तो खेर इसके बारे में आपको जो नजर आ रहा है वो आ रहा है लेकिन जब यह ब्लॉक रेडी होगा तो मेरा ख्याल है कि सबसे डिमांडिंग एरिया जो बनेगा साथ मरला को लेकि वो यह बल एरिया होगा क्योंकि सोसाइटी आम तोर पर जितनी लक्जिरी अमेनिटीज है उन्हें रिजर्व करती है इसको जितनी मैक्सिमम एमेनिटीज दी जा सकती है वो दी जा रही है मतलब आप देखें नो पार्क्स तीन सो प्लॉट के लिए इतना ज्यादा एरिया रिजर्व करना एक ब्लॉक के लिए एक सेक्टर के लिए छोटे से वो बहुत अजीब सा लगता है लेकिन यहां पर सुस्टाइटी ने मेंबर्स को यहां पर इस तरह से अकॉमडेट की है नो पार्क्स से मुराद है कि यह चार तो स्रावनिंग के ब्लॉक जो मैंने नक्षी में एक्स्प्रेंड की है गुगल अर्थ पे और इसके लावा जो बाकी है पांच पार्क्स ब्लॉक के अंदर है तो इससे काफी अच्छी आपकी लिविंग स्टाइल होगा पार्क्स की इंपॉर्टन्स इसलिए है कि अगर आपके घर में बजर्ग है यह बजर्ग यह बच्चे हैं तो बच्चे लीनियर पार्क में खेल सकते हैं बच्चे हैं अगर आपके बजर्ग है तो बजर्ग हैं तो वह बजर्ग हैं वाकिंग ट्रेक्स बने हुए हैं तो वहां पे वाक भी कर सकते हैं आप किसी भी गली में आपका प्लोट है वो ओवरसीज प्राइम सेक्टर ए की कोई भी गली कहलें A, B, C, D 1, 2, 3, 4, 5, 6 कोई भी गली कह लें किसी गली से भी आप exit लेके बाहर आएंगे तो आपको यही तरह इसी तरह की आप communities मिलेंगी यह इसका सबसे standard feature है यह सबसे इसका main feature है अब आते हैं जी इसके लावा इसकी चार sides की जो मैंने explain किया था वो मैंने वीडियो के start में बता दिया था कि सबसे जो post locality है उसके दिरमाने यह located है अब sector E के बारे में जो important बात है कि जैसे sector D का इसका possession ready है यह sector D में कुछ पार्ट जो है वो नीचे नजर भी आ रहा है कि property, carpenting, VVVS, सब कुछ हुआ है sector E में क्यों नहीं होगा sector D और sector E के अंदर litigation का तो कोई मसला नहीं है यानि कि जमीन का ना होना वाला वो तो सवाली पैदा नहीं होता क्योंकि दोनों block जोन सबसे पहले ही clear हुए थे इस में जो इस सुक मेरे हैं में सोसाइटी की तरह डिलेज है में रोड और में रोड की बैक पे यहां पे इस सुसाइटी की तरह से नहीं कोई construction इटसेल्फ की गई है तो मेंबर्स की तरह से भी एसस यहां पे possession अपलाई नहीं किया गया मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में जब में यहां पे possession अपलाई करेंगे क्योंकि society की तरह से नोटिफिकेशन निकला हुआ है उसके मताबिक यह block उनका possessionable है यानि कि अंडर ग्राउंड सारा काम इसका मकमल है streets का layout plan सिर्फ रहता है लेकिन जब members possession apply करेंगे तो उमीद की जा सकती कि उसक society तरह से पुरती दिखाएगी थोड़ा तेजी दिखाएगी यहां पर काम करने में तो तब तक मेरे हाल में वेरिटी करना पड़ेगा जब तक members apply नहीं करते हैं पीछे सेक्टर एफ न नजर आ रहा है आपको यह area बिल्कुल ऐसी blank था अभी इसमें जा के देखें साइट पे तो आपको एट लिस्ट साइट पे थोड़ा बहुत शेप में आ गया है पीछे जो लास्ट रो थी जहां पर दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट से बहुत अड़ेवान से रेडी था किमकर साइट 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 कर दिया थे मैनेजमें ने लेकिन बाकी जो सेक्टर F था उसकी चीज़ें पेंडिंग थी अभी उसको आके मकमल किया जा रहा है तो इस तरह आपको थोड़ा सब कर लेवर्ट प्लैन तो नज़र आ रहा होगा कि इस वक्ति इसकर लेवर्ट प्लैन कैसा है और फ्योचर में जब यह ब्लॉक मकमल होगा तो मुझे अमीद मैं यकीन से कहता हूँ कि साथ मनला के सबसे लक्जिरी प्लॉट यहीं पहुंग इससे ज़्यादा लक्जिरी प्लॉट के लिए आपको ऐस सच कोई और जगा स्मार्ट एटिक अंदर नहीं मिलती होफुली कि साइटी आने मेले दिनों में ऐसे बाकी ब्लॉक्स भी डिजाइन करेंगी अभी तक जो डिजाइन किया हुआ साथ मनला के सबसे बस लोकैलिटी है वो यह वली बनती है अगर हम बात करें सेक्टर F की तो यह समार्ट एटी का देके वहां पे रिजर्फ किया गया है सेक्टर F में और यहां पे मैक्सिम से तकरीबर 150-170 प्लॉक्स होंगे टोटल किनाल दो किनाल और चार किनाल के मिला के तो यह बड़ा एरिया नहीं है पाश एरिया नहीं होगा बहुत लिमिटेट से प्लॉट होंगे और सारे के सारे प्लॉट्स है उनको डिरेक्ट गॉल्फ कोर्स का व्यूँ मिलता है तो यह इस ब्लॉक की सबसे अच्छी बात है अब इस ब्लॉक में जो प्लॉट थे किनाल के प्लॉट है आज की रेट पे लेते हैं आब यह यह क्रोड 24 लाग का प्लॉट लेते हैं कनाल का तो इससे बिल्कुल एजिसर्ट हमिल्टन हिल्स है वहांपर के प्लॉट है कनाल का वि़्ला जो उफर कि हा रहे तार दस क्रोड का ओ जा है लेकिन फिर भी पॉशनर्स के लिहास से कनाल, दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट जिस एरिया में हो तो डेफिनली उस एरिया की एक सेपरेट वर्थ बनती है इस वक स्ट्रीन पे आप स्ट्रीट 3 की फोड़ जेख रहे हैं और स्ट्रीट 3 पर करें बात करूं प्लॉट की तो स्ट्रीट 4 दो फोड़ गैरेख रहत है जी तयरह प्लॉट बनती है तो यहाँ प्लॉट इससीं पर ग्यारा बारी कान कंबर रहस जाए है और स्ट्रीट 4 बनते है यहा情 वस्टीए भार्चय को प्लॉट है वो दूसरी साइट से एकसेस है तो यह बिलकुल आपकी कॉर्णल प्लॉट जोंगे वह डेफिनली बहुत ज़दा एड़एज पहुंगे क्योंकि आपको डेफिनली में रोड की एकसेस है और आपकी जो घर है उसके साथ डेफिनली आपको फैंस भी मिली हुई है और आप बिलकुल नियर बाइ एक ऐसी जगह पे हैं जहांसे आप कहीं भी एकसेस ले सकते हैं तो यह पॉजिटिव बहुत है और यह चोटी चोटी स्ट्रीट के कहलें के ब्लॉक है यानि कि जगर स्ट्रीट देखें तो दस दस प्लॉट एक स्ट्रीट पे दोनों साइडे मि जाता है अब अगर बात करें चार साइड्स की तो इसके उपर ऐलि साइड पर नाउर साइड पर बात करें तो यह पर अभी मैप के ऊपर तो एक कलब दिए गया है लेकिन फ्यूचर में ओपर क्या कंस्ट्रक्ट होगा वह बाद मिल पता चलेगा लेकिन मैप के अ ऊपर एक्टिविटी होगी यहां पिर इन जनरल कोई गॉल्फ क्राप हो सकते हैं यह कुछ भी हो लेकिन यह जो होगा स्मार्टी का बहुत ज़्यादा वह कहलें कि अलीड डिजाइन के लिए होगा यह नौर साइट पर आता है इस साइड बात करें लीनियर पार्क लीनियर पार्क स इसकी वेट तकरीब आप कहलें के लीनियर पार्क वेट टूटी फीट है रोड की वेट तकरीब टूटी फीट होगी जो कार्पर्टेट पार्ट होगा तो यह भी काफी ओपन स्पेस आपको यहां से मिलती है और इसकी डिरेक्ट एक्सेस है यानि अगर आप चाहें तो जादा ड्वांटेज बात है और बाकिस की ब्लॉक एवेशन चेक कर सकते हैं इस ट्रीट के लिएशन चेक करें इस पे अभी एक प्लॉट पर घर भी बन रहा है अब जिस यून पर घर बन रहा है उनको बेस्मेंट यहां पर आटोमेटिकली मिलती है उनका बेस्मेंट बन बैक साइड उनके उपन है फ्रंट बैक उपन प्लॉट से सारे तो फ्रंट बैक उपन होने की वैससे उनको जो ग्राउंड फ्लोर रहां का बेस्मेंट जो है वह भी आपको पॉजिटिव साइट यहां से देखने को मिलती है नॉर्म स्ट्रीट विट की बात करें तो हर एक प्लॉट की सामने जो स्ट्रीट विट था वो 50 फिट रोड है और 50 फिट रोड आपको नजर आ रहा है यह जो रोड है इसके साध्यों पर अभी घर के सामने ओपन स्पेसिस भी है तो यह फुट पात इसमें लगे हुए है जिसे स्ट्रीट नमर वन है इसमें फुट बात भ वो किसी और ब्लॉग से नहीं अच्छा मिलता चितना यहां से आपको वीयू मिलता है तो यह इसके लिए एक positive advantage है इसकी एक सेक्टर एफ का कि एक तो पॉश ब्लॉग के साथ साथ यहां पर आपको जो आमिनिटी मिलती है वह बी सारी बड़ी आउट-टलास अमिनिटी बनत तो जब left side पे sector H mentor होंगे तो वहाँ से आप direct accessibility की ले सकते हैं और यहां से east में भी direct जा सकते हैं और golf course में direct जा सकते हैं और सारा area जो है already आज की date में भी जमीन पे आपको fully carpeted मिलता है यानि कोई भी ऐसा part नहीं है जो अभी non-developed हो sector F के अंदर तमाम का तमाम area जो है developed है और possessionable है जिन members जिनमें plot यहां purchase कर रखी है वो definitely उनके पास यह opportunity है कि वो अपने plot पे construction स्टार्ट कर सकते हैं यह मैं right साब को road की बात कर रहा था यह road access road 2 है 180 feet wide और यह 10 lane की road है sorry 8 lane की road है 2 lane पीच में metro lane है 3 line 3 lane road है और left side left side right side पे दोनों आपकी commercial plots की parking हुई यहां पे आठ मरला के commercial plots हैं तो वो आपकी 60-60 feet add हो जएगी तो total cool मिला के इस road की जो width बनेगी वजहा कि आपकी 180 feet plus हो जाएगी वो बाद में जब बनेगी तो आपको इंशाललों दोबारा explain कर दूँगा right now इस वक्त डेट में देखते हैं तो आपको sector F जो है अगर आपने घर बनाना है कनाल दो कनाल और चार कनाल का तो मेरा नहीं कहाल कि इसे better opportunity आपके लिए create हो सकती है capital smart team में रहते हुए क्या आपको मैप explain करता हूँ आपको क्या आपको जो view मिलता है golf course का view और 360 degree में जो view मिलता है वो view जो है उसके सामने ये price है ये pound for pennies जाली बात है कि आपको इतनी less price में product मिल रही है जिस पर आके future में आपको बहुत अच्छे return on investment भी मिलेंगे first of all अगर हम बात देए हम location की तो sector G जो है वो overseas prime one की सबसे prime location पे है उसकी reason ये है ये entrance gate के साथ है और इस entrance gate से तक्रीबन आप कहलें के 3 km का distance और दूसरा जो entrance gate बनता है gate number 3 उससे तक्रीबन 2 km का distance पे रावलपिंडी ring road का जो चक्री interchange है वो भी मिल जाता है entrance gate है चक्री road है और जब ring road बनेगा तो चक्री road भी wide हो जाएगा इस पर benefit smartity के जो blocks है जिसमें B block है, D block है, J block है या B sector, D sector, J sector और M sector है इनको काफी ज़्यादा advantage में लेगा but as of now अगर आज की date में देखें तो फिर भी आपको location का अच्छा access मिलता है लेकिन उसके साथ-साथ ये जो आपकी development का status है उसमें देखा जाए तो sector G को ये prominency मिल जाती है कि तीन block है दस मरला के जिन में से सिर्फ-सिर्फ sector G जो है बलके दो blocks है mainly और एक block में पार्टिशन पार्ट है तो इसमें sector G mainly वो block है जिसमें आपको तमाम के तमाम plot है वो एक भी plot ऐसा नहीं है जो litigation में हो सारे के सारे plot developed है और possessionable है जैसे आप street 5A पर देखते हैं 50 feet की road है हाचा हर एक street जो sector overseas prime sector G में है ये minimum जो है वो 50 feet के है इससे चोटी street यहाँ पर वाक्या नहीं है अगर हम street 6 5A की बात करें street 5 की बात करें तो मैं आपको plots के बताता हूँ street 5 पे plot 1 से लेकर plot 20 बनती है and street जो इसके back side पे ब्लकुल बनती है adjustant बनती है bastante 5 इस पे connect plots है शुरू में 10 मुर्य کی plots है, right side पे स्टी फाइव वे पे और उसके लेफट साइड पे सारे block अऔर देचे प्लोट प्लोट नवर 20 से लेकर plot 28 तक बनता है और बाकी जो उसके plot हैं C street पे street 5 पे plot number 1 से plot number 20 left side बे बनते हैं अब एक और अच्छी बात भी और C's prime 1 की यह है कि और C's prime 1 में sector G में इस वक्ट जो main road है उसके ओपर तकरीबन इस वक्ट जो overall villas construct हो रहे हैं उनका number जो बनता है बहुत को बताता हूँ कि total number of villas जो यहां पे बन रहे हैं street 5 पे वो बन रहे हैं आपके 18 villas, 13 villas sorry और उसकी back side पे भी 13 villas बन रहे हैं यानि main road पे 13 और front back पे 13 और दोनों के दर्मयान में जो lane number 4 आती है जो 50 वीड वाइड है तो यह overall construction जो है sector G overseas prime main road पे आपको right now as of today देखने को मिलती है most probably यह जो villas हैं यह अगले साल तक by the end of 2024 कहलें बलके एक साल केंदर नरीन के construction जो है वो मकमल हो जाएगी क्योंकि यह वो product है जो society ने अभी तक sale नहीं किया तो society ने जो plan किया है कि क्योंकि construction के rates में काफी ups and downs आते हैं तो society ने यह से last time पहले product launch किया था विलास का 84 लाग 50 लाग प्रड़ का पांच माला का विला विला लाउच किया था बाद में एसकलेशन के बाद में एक बीस एक पच्छी एक चालिस एक पचास का पढ़ा है तो वो काफी जदा उससे effect हूए थे member नमबर टू जो 10 मरला के विलाज थे 1.43 लाग पचाज जार यानि 1.43 करोड का जो विलाज बेचे के थे 10 मरला के उनमें भी एस्केलेशन के बाद मेंबर्स को 2.2 करोड पेके विलाज पढ़े हैं तो उस लहाज से पर मार्केट प्राइस के जितने को अलड़ी पता होगा कितने के विलाज बनते हैं, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी आई है, प्लॉट की कीमत कितनी है उस लहाज से उसकी प्राइसे लगा के ओफर की जाएंगी जैसे के लहौर स्मार्टी में आपको रिसेंट ली दस मरला और कनाल के विलाज दोदो साल के प्राइमेंट प्लान पे ओफर कियेगी विद पोजैशन और उनकी प्राइसे जो 7 करोड तक रखी गए 6.85 करोड तक रखी गए तो उसकी वज़ा से क्या है हुआ कि आप मेंबर्स को साइटी को पता है कि हमने ये पोड़क्ट जो है डिलिवर करें करनी है तो इसका बेनिफिट क्या होगा एंड कंस्यूमर को कि जो बे इंडिविजुल्स अब जो आप स्ट्रीट देख रहे हैं जिसमें आपके स्ट्रीट 4 बनती है लेन 2 बनती है स्ट्रीट 2 स्ट्रीट 1 स्ट्रीट 3 बनती है इनके जो मेंबर्स होंगे जो यहां का स्ट्रक्शन करेंगे तो आपको आपके neighborhood में already घर बने में मिलेंगे जहां से यह नहीं के सचे बड़ा benefit यह है कि आपको वहाँ पे आपके neighborhood में अबादी मिलेगी अगर हम street 3 की बात करें जो आप फोटे स्क्रीन पर देख रहे हैं तो street 3 के अंदर जो हम 41 plots है plot number 1 से plot 41 है फिर बीच में आपके डिवाइसिव एक lane आजाती है यह lane number 2 जो 65 feet wide road है और street 3 की बिल्कुँ back side पे उपर ले side पर देखें तो आपको street 4 मिल जाती है जहां पे जो plot number बनते है यह जो सेंटर में lane डिवाइड कर रही है उसे पहले 1 से लेके plot number 37 बनता है करने के लिए minimum road with 50 feet रखी गई है जिसका positive advantage member हो क्या पास होगा वो यह पास होगा कि आपके घर के सामने at least आपको 50 foot में आप easily 3 गाड़ियां सेडान यां SUVs easily आपस में cross कर सकती है तो आप में road के बीच में को traffic congestion या गली का बंद होना ऐसे difficulties आपको पेश नहीं आएंगी तो यह पॉस्टिव बात है लेकिन यह बात है कि इसके साथ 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 50 feet रोड का 10% extra charge भी कर रही है यह जो परड़क्ट बाय करेंगे तो आपके principal cost के ओपर 10% extra charges भी होंगे तो यह बात भी मलहोज खातर रखने वाली है अगर देखा चाहिए जो भी आप फोटेज देख रहे हैं वही दुबारा स्ट्रीट वन टू-3 की बनती है और इसके opposite side पे जो डिवाइड होता है ब्लॉक डी और ब्लॉक जी आपस में वहांब एक water body है जिसकी surrounding में society काफी अच्छे तरीके से उसको renovate करके दोबारा जारसी बात है उसको एक बड़ा अच्छा tourist point बनाएगी landscaping उसकी काफी अच्छे करेगी जाव इससे काफी positive impact आएगा जी और डी ब्लॉक दोनों को अभी अब जो footage देख रहे हैं यह street 1 continue कर रही है street 2 continue कर रही है और बीच में lane 1 की footage है lane 1 basically 65 feet का road है जो basically divide करता है मुखतले streets का अपस में क्योंकि ऐसे street पर देखा जाए तो 37-37 plot बनते हैं तो बीच में divide करने के बाद बीच में 17 plot 18 plot इस तरह बीच में cut आ जाता है तो इस वसे काफी जा positive advantage मिलता है lane 1, lane 2, lane 3, lane 4 का कि plot का जो size है और 10-12 plot एक गली के निकल आते हैं यह positive चीज है 50 feet की road 10-12 plot एक गली में हो और वीच में आपका access के लिए gate के बिलकुँ साथ हो दूसरी तरफ आपके यह जो आप सेक्टर H देखने हैं इसके बिलकुँ opposite side पे golf course है और यह round board जो आप देखने है राइट side पे यह सीधा लीड ही golf course की तरफ करता है सेक्टर H के member पूछे हैं तो जासी बाद है इसके बाद मैं G के बाद H, I, J, K, L, M, जितनी वीडियोस हैं सारी हो पोस्ट कर दूँगा प्रिविसली जो प्राइम के वीडियोस हैं और सिस प्राइम वन की सेक्टर A, B, फिर उसके निर कॉलेज जो बन रहा है बी ब्लॉक मे यह वीडियो जो पोस्ट हो चुकी हैं और यह आगे इस वीडियो के बाद मैं आगे जो F की वीडियो पोस्ट कर दूँगा ताकि जिन members के वहां पे प्लॉट हैं उनको भी अपने प्लॉट के वाले से अपडेट मिल सकें कि आज की डेट में उनका प्लॉट जो है कहां स्ट प्लॉट हो जैसे आज अज इस बडूट से तक पास तो उनके बास जो वाहीड रस्ता बचता है आज अगर चक्री रोच आप शेंट करेंगे तो सीधा इसके वाई जा सकते हैं इसके लावा को यह ओर और SXS पॉइंट नहीं है जो आज की डेट में स्मार्टिक अवेलेबल हो अब जो एक पब्लिक रोड के दरम्यान बिल्क अटैज रोड साथ सॉसाइटी ब्लॉक हो और इसके साथ इसके साथ इसका बेनिफिट क्या पास होता है कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि य सब्सक्राइब कर देखेंगे हैं यहां पर प्रॉड साइट पर आपको स्ट्रीड लाइट भी नजर आती है उसके साथ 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 से के अंदर से एक कमर्शल रोड गुजरता है जो जाकर ओवर सीज इस और गॉल्फ कोर्स करता है उस रोड मुकंबल कारप्टिंग हो चुकी है उस रोड के ओपर प्रॉपर ली सुसाइटी की तरफ से डिमार्केशन भी की गई हैं जहां पर हेलिकॉप्टर आम तोर पर जो करते हैं और वान यह यह रोड म बहुत ज्यादा है इस रॖ की इंपॉटनाथ इस रोड की इसलिए बहुत ज्यादा है कि यह पड़ेंगी अजो यह रोड फो आजगर करना पढ़ेगा और यह वह ही जो ज्योड़ है यह करते मेंज के हैं में पाट में सेक्टर H का आदा पाट ऐसा है जिसकी ब्राउनिंग तो हुई हुई है जहां पे अंडर ग्राउंड काम भी हुआ है लेकिन प्रॉपरली स्ट्रीट का लियोट प्लैन उस तरह से कार्पेट नहीं है राइट साइट पर आपको स्ट्रीट सवरा प्रॉपरली नजर पारियोंगी जो स्ट्रीट की कॉमपेक्शन हुई है उनका जो लियोट प्लैन है वो फिजिकली विटनस कर सकते हैं बट एक्चुल पोजेक्शन जमीन पर वो होता है जिस तरह सेक्टर जी है जिसमें विलाज बन रहे हैं पिछे आप स्ट्रीट देखते हैं वन टू टू लेन्स देखते हैं कोई भी तो उन पर जो प्लॉट है जिसरा वहां पर कार्पिटिंग हुई है जैसे रोड की आपको यह कार्पिटिंग नदर आ रही है एक्सेस वन रोड की इसके विर्ट फीट है इस तरह रोड कार्पिटिंग वाला काम जो सेक्टर एच में अभी तक और सेक्टर एच के जो एंड पर आपको जो एक पहाड़ी से नदर आ रही है मिटी की यह वला एरिया वह है जहां पर गॉल्फ कोर्स फेसिंग अपार्टमेंट लॉंच किये जाएंगे फ्यूचर में यह बिसिकलि अपार्टमेंट के प्लॉट हैं जो गॉल्फ कोर्स की त एक बिज यह अब तीन बिजी मुकमल है तीन ओवर्सीस प्राइम में है एक बिज यह आपने देखा है एक आपका इस रोड जो सेंटर से एच ब्लोक कर डिवाइड करता हुआ रोड जाता है जो आगे जाके ओवर्सीस को करनेंट करता है एक उसके उपर बिज है वह भी कम यह बिसिकली एरिया ऐसा है जो स्वाइटी की तरह से ब्राउन तो किया गया है, लेकिन यहां पर प्रॉपर रोड नेटवर्ग नहीं क्रियेट किया गया, प्रॉपर यहां पर होटी कल्चर काम नहीं किया गया, as a third week of February 2023 future में इस पर काम हो जाए जब हम अगली सीरीज बनाएंगे स्थरा sector wise तब का मुझे पता नहीं लेकर right now आज की डेटम स्टेटस यह है जहां पर sector H divide होता है from right side पर आदा पार रहा जाता है sector H का और left side पर आदा पार रहा जाता है G block, H block, F block का दरम्यान में से गुजरता है road उस road ही carpeting आपको नज़र आ रही है पीछे back side पे और यह road basically H block का divider road इसके right side पे आठ हट मनला के commercial plots हैं तो यह इस एरिया का status है इस वक्त आज की डेट में future में जो changes होगे मैं आपको बाद में explain कर दूँगा अगर हम इस block के premises की बात करें सरंवनिंग की बात करें तो north side पे इसके overseas prime 1 sector F हाता है जो के सबसे लगज़ जो है सबसे पोश ब्लॉक होगा capital smart ready का in future क्यूंके sector F के अंदर एक wise block है जहां पे कनाल के plots में है दो कनाल के plots में है और चार कनाल के plots में है इस से बड़ी size की cutting अभी तक capital smart ने किसी भी और जगा पे offer नहीं की उसके साथ साथ अगर हम बात करें sector G की तो वहाँ पे कनाल और दसमलग की cuttings है east side पे sector C आता है left side पे इसके golf course आता है sector H के यानि के west side पे golf course है और जो opposite side है वहाँ पे J और K block आता है अभी sector H तक A, B, C, D onwards मैंने जितनी वीडियो थी sector की मैंने अलड़ी complete कर चुका हूँ अब बाकी जो sectors होंगे जिसमें आता है आपका sector J, K, L, M वह आगे जो है non-develop है मैं ट्राइ करूँ और उसके series भी as soon as possible पोस्ट कर दूँ मैं वेट कर रहा हूँ कि जिस दिन साइट पे बिल्कुल weather बिल्कुल clear हो तो उस दिन मैं उसकी series रिकॉर्ड करूँ यह साइट पर जाते है तो आपको आपको हम तो पर cloudy weather देखने को मिलता है sometime sunny हो जाता है sometime cloudy हो जाता है उसके लाव लेट साइट पर गॉल्फ कोर्स आता है left side पे और सामने जो आपको एक clear तो नहीं लेकिंग बिल्डिंग नज़र आ रही होगी बिल्कुल opposite side पे यह grand jamia मस्जिद है जो overseas east बलके Hamilton Hills ब्लॉक जो बनाया उसके दर बन रही है और यह जो आपको side नज़र आ रही है यह सेक्टर F की premises के दरम्यान जो बैसिकली सेक्टर E सेक्टर F और सेक्टर H को डिवाइड करता है रोड वह रोड की premises वहाँ साथ देख सकते हैं कि वहाँ पे इस वक्डिवल्मेंट की सूर्थ है वहाँ पर रोड की कार्पिटिंग हो चुकिए इंफेक्ट जो लीनियर पार्क बन रहा है रोड के दरम्यान में वहाँ पे इस सेक्टर H की जिस तरह बाकी में Oversies E की वीडियो बना रहा हूं अगर आप उसकी देखना चाहते हूं यह सीरीज है पूरी इसे हम ट्राइ करेंगे कि सेक्टर A से लेके सेक्टर जो लास्सेक्टर जैसे फर जम्बल इस केस में सेक्टर M है Oversies Prime 1K और इस लास्ट केस में सेक लिए उन मेंबर्स के लिए अपडेटिट केटलॉग हो जाएगा वह जब चाहिए वह किसी भी ब्लॉग की सेक्टर की वीडियो देखना चाहते हूं तो लिंक पर क्लिक करके इसकी वीडियो देख सकती है और तमाम के तमाम लिंक्स जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी ह अगर आप देखना चाहिए तो वीडियो देख सकती है राइट नाओ यह रिया सर आपने देख लिए यह बिसिकली सेक्टर एच का बेस सेंटर पार जो है जहां से सेक्टर एच दो पार्ट में डिवाइड होता है वह लिए प्रिमिस्स हैं और इसके साथ लेफ्ट साइड जो एक्सेस वन रोड है कि यह वह रोड होगा जिसकी फ्यूचर में जागे कैपिटल समार्ट एक लिए ओर बहुत इंपॉर्टस होगी क्योंकि जितने भी मेंबर्स होंगे जो चक्री रोड पर आसपास किसी साइटी में रहते होंगे और उनने मोटर वेप एक्सेस लेनी ह आपको लेडर्ट प्रॉड के साथ एरिया नज़र आ रहा है जहां पे आपको इस वक्त डिवल्पमंट अलकी सी स्ट्रीट का अवे उन का लेमुट का लेन थी का और इसके साथ साथ स्ट्रीट वान और स्ट्रीट बेया बूट पर आपको यह सुक्त विग्या अपनी स्क्र स्क्रेंट के और रे उसके साथ के स्क्राइबब के स्टार्ट के स्टाइट यह साथ यह को ग्लॉक भी स्क्रेंट भाकूछ यह उसका साथ। तीन-4 मेने के अंदर अंदर ये लैंड सारी क्लेर हो जाएगी और सॉसाइटी यहां पर डिवल्पमेंट अगास कर देगी अभी आपको जो मिशिनरी पार्ग नदर आ रही है मेरे हल में इसी वज़ा से है कि लेफ्ट साइट पर यहां पर सॉसाइटी की अभी डिवल्पमें जो है वो और सीस प्राइम वन में लैक कर रही थी अभी यहां से उसको मौवमेंट सार्ट करेंगे और आने वाले दिनों में आपको यहां पर अच्छे खासे इसके चेंजिस नज़र आएंगे अगर हम बात करें चार्स सेक्टर में और लोकेशन के हवाले से यहां साइज जे के अंदर जो प्लॉट हैं वो साथ मरला दस मरला के प्लॉट हैं और साथ मरला दस मरला के प्लॉट हैं और साथ मरला दस मरला के प्लॉट हैं यहां पर एम ब्लॉट के लावा सरी सेक्टर जे ब्लॉट के लावा सेक्टर एल ब्लॉट में भी दस मरला के प्लॉट हैं बनता है आप मैं वीडियो मागे जाकर वेरिया दिखाता भी हूँ वहां सुटाइटी का में ग्रेट स्टेशन बनेगा और सबसे अच्छी बात इस एरिया कि यह कि इसकी 60 डिग्री में जा एलिवेशन बनती है वह बहुत अच्छी बनती है एक सीट से आपको खरी मुरत रेंज कर व्यू मिलते हैं एक साइट से आपको जरार कैम्प के जो पहाड़ हैं उनका व्यू मिलते हैं तर्ड साइट से आपको गॉल्फ को डीट में नौन डिवैलक्ट है हैं जिन मेंबर के पास यहां पर प्लॉट्स हों और प्लॉट्स पे पॉजश्चन लेकि कंस्ट्रक्शन करना चाहती हूं तो सोजाइटी में आफ्रेडवट जमा करवा कि करना चाहते हैं अपने सारे प्लॉट्स की इंस्टॉल्मंट की रे करके आप अपनी प्लॉट्स की शिफ्टिंग कर वास्ते हैं किसी ऐसी जगा पे जो एरिया डिवेलप्ट हो और पॉजेशने बलो सब्जेक्ट टू के आप लिए प्लॉट्स पर कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट करनी हो तुससाइटि उस मामले में अकॉमोडेट करेगी या डेफिनिल इस मामले उस साइटि से का जासता है कि वो मेंबर्स को अकॉमोडेट करें हम बात करें अगर एकर लेट से जिए इन जनरल कि यह पे पलॉट्स रखने चाहिए यह नहीं रखने चाहिए तो ये एरिया जो है वार्म 2 मोटरवेश से अप्राक्सिमेट 3.30 किलोमेटर का गैप बनता है यानि इंटर्चेंज से अगर देखा जाए अरियल डिस्टन्स तो 3.30 किलोमेटर का गैप है लेकिन उस से इंपॉर्डन बात यह है यह यह तो कैपिटल समार्टिक अपना इंटर देख लेए डेला रोड इंटर चेंच लें चक्री इंटर चेंच देख लें ठलियां अठरुजेंग देख लें तो पूर रावल्ग निरिंग रोड पे अक्रास दि बोर्ड हो आपकाम होता ह। नजर आता है इस रिंगोड़ी है ज़्यूंच मोप्रोटर से लेगेट जो किल लोग Blue World City से हैं दूसरे का तालोग Capital स्मार्टी के साथ हैं तो इन एनी वे अभी यहां पे फ्यूचर में जो भी गर्वर्मन्ट पॉलिसी होगी यहां आड़ी की पॉलिसी होगी वह इन दो सुसाइटिस के वह डेफिनली हक में होगी क्योंकि Blue World City को ड्वांटिज यह मिलेगा सपोर्टिट थे और दूसरे एंपिए जो इसलफ हैं Blue World City से थे तो आने वाले दिनों में चक्री रोड की जब एक्सपेंशन होगी चक्री रोड को चक्री एक्स्प्रस वे बनाया जाएगा रावल पंडी रिंग रोड से लेगी मैं बात चो कोट कर रहा हूं यह आर डिया क यह और दो मोटरवे पर जो इंटरचेंज बनता है रिंग रोड इंटरचेंज से वहां तक चक्री रोड को दो रौया कर दिया जाएगा यह निए अक्सप्रस वे बना दिया जाएगा खर आगे जाके वह डिया अचे-चैन आइन यह जिसका नाम डियाचे कंधारा सेटी हो होगा उसके साथ किनेक्ट करेगा तो यह आने मेरे दिनों की प्रोग्रास है तो इसका बेनिफिट जो है वह सबसे जो साइटी सुछाइटी होगी और उसके साथ-स-स-फैसल टाउन होगा जो चक्री इंटरचेन के बिलकुल साथ है और उनका भी मरकस दो नहीं है डिकलेट को इस्टॉल्मंट जो है कॉस्ट ऑफ लैंड की वह भी अपने फाइनल फेज़ में है तो अमीद करते हैं कि जब चक्री इंटरचेंज में बनेगा एम्टो एस रावल बिरिंग रोट का तो उसका जब एकस्पेंशन होगी चक्री रोट की तो कैपिटल समार्टी का एम सेलिंगे क्योंकि एक अग्ले क्लिए लुक्री तो में थी रही है तो अगले दो तीन महीने के अंदर-अंदर क्याबिटल समार्टी की एकस्ट जो दोना साइट से ओपन हो जाएगी और जब इंटरचेंज में पर काम स्टार्ट होगा तो उसका भी बहुत जबादा गुल्बा ग्रीन्स डीएचे टू डीएचे फाइफ यह तो इसलामबाद शहर के अंदर एक में रोड है इसका नाम है इसलामबाद एक्सप्रस वे उस पे थे यह तो पाकिस्तान की सबसे फ्लैक्शिप रोड पर इंटरचेंज है जिसका नाम है में एम टू मोटरवे लहुर लहुर इसलामबाद मोटरवे तो जब यह मोटरवे पर इंटरचेंज कब्लीट होगा तो कैपिटल स्मार्ट एटी को इसका मेंबर्स को इसका बहुत जदा बेनिफिट पास होगा अगर आपको यह वीडियो च्छी लगए तो प्लीज दू लाइक कॉमेंट एंड शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भोलें लिजवान चीमा को दीज़े ज़स अगली वीडियो देख के लिए खुदा हाफिस